वेल्कम बैक जागल लाहॉर में आपको दुवारा से खुशामदीत कहती हूँ और अब मैं आपके मुलाकात करवानी हूँ एक चमकते सितारे से सितारा तो छोटा सा है लेकिन उसकी रोशनी बहुत जादा है मेरे साथ मौझूद है जी इमान अकील आपको खुशामदीत कहते हैं इमान अकील जी जब से ये स्कूल जाती है इन्होंने हर क्लास में फर्स पोजिशन लिया है खेल के मैदान में डिबेट में गाना गाने में बहुत सारे कामपिटिशन में पार्ट लिया इसके साथ सथ कॉ मेरा साथ माधन में आज हमारे साथ मौझू धाने का अकिसी है में बेट और आपको देख के तो में और जाथा थीक हो गई हूई की कि इसा है कि शुरू से बच्पन से इतने सारे काम करने का शॉक था कि मुझे तालीम में भी तब से ऊपर रहना है खेल के मैदान में भी क्या करती हुए यह ऐलहुदिलगा मेरी ममा ने मुझे बहुत अंपर चाहिए है हर चीज में मामा मुझे कभी इस्टानी करती है that I can't do it. अलहम दिल्ला मुझे कभी इस्टा फीलिंग निया है that I am biting off more than I can chew. I have always had this passion. कि मैं सब कुछ कर दिखा हूँ. कि I should change my country for the better. अच्छो जी, बेतरी के लिए मुल्क को चेंज करेंगी आप. कौन से sports पसंद हैं जिसमें आप पार्ट लेती हैं और उसके साथ पॉजिशन सहांसे करती हैं? मुझे sports में मुझे काफी साथ स्पोर्ट इस्टरा तो अच्छी लगती हैं लेकिन मैं racing करती हूँ बहुत शॉक से, मैं racing में पहुत पास्टू हूँ आप मुझे बैड्मिंटन पासंद है, tennis, all kinds of sports. अच्छे, तमाम खेल बहुत पसंद है. आप से मैं यह जानना चाहूंगी कि आप ने तीन बार मुसल्सल Commonwealth Games में इसे राइटिंग में पार्ट ली और फर्स पोजीशन हासे थी, क्या इसे लिखा था, क्या टॉपिक था उसका और उसके टॉपिक्स हमेशा वेरी करते हैं हर साल एक थीम होती है, लास्ट यर था पीस इसकी थीम पिस्टाहना Commonwealth कोई दनिया में ऐसे कॉंपिटिशन करते हैं, तो सकंदर मैं हमेशा नरेटिव राइटिंग चूज करते हूं, नरेटिव राइटिंग करते हूं, जो सब के लिए उनिवर्सली जो सब अडर्सनांड करें, तो अल्हम्दिला मुझे तो अपिर कैसे बन सकता है, रेसिपी में लव आता है, सबर आता है, हमारे में सबर खत्म हो गया है, तो अगर हमें बरदाश्ट लग दूसी की बात सुनने का, तो पिर हम एज़ कंट्री बहुत जादा आगे जा सकते हैं, देखा जी आपने इवान की बाते सुनी और मैंने आप से बि अनफरीद आइडिया है, no doubt, Saima, माशा अलला से आपकी लाइक देती है, ये शुरू से जो है, छोटे होते से ही कुछ एक्स्ट्रा करने की थीस में, छोटे होते से ही पता चल गया था, इन में कुछ है, कुछ एक्स्ट्रा चीज़े हैं, कुछ नहीं, बहुत सारी एक्स्ट होते हैं कि मैं कहीं लाइक कर रही हूँ, वो इतनी जल्दी पिक करती है और इतनी जल्दी कि बहुत मुश्किल नहीं हुई कभी बच्चे इतने जादा लाइक हो जाएं तो भी माँ को परेशानी होने लेगा, बस आला मिया से बहुत डर लगता है, बस इसी तरह नजर से ब है कि वो मोटिवेशन से जितना इनकरज होते हैं बच्चे सबसे जादा मोटिवेशन अचो जब इमान छोटी थी आपने किस तरह से पहचाना कि इसमें यह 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 तैलेंट है जिसे हम ने निखा लिए सबसे पहले मुझे यह पता चला कि जब मैं रात को सोती थी तो ज इसके भी दो साल की है और इसको कैसे ही सारी चीज़े आ गएंगे तो जस्त एक दफ़ा हाला कि रात को पढ़ती थी तो उस वक्त से मुझे यह मतलब पता जिल गया था कि जो भी करूंगी ना इनके साथ तो वो आगे ही जाएंगी आपकी जाने बाओंगी ते सारे आप जो दूते नहीं क्या दिल नहीं जाता के कहलू कूदू बच्चों के साथ मैं हमेशा मैं बैलन्स किया एंग अभी अपने आपको असरा नी कर्थी के सिरफ परहाई मैं डिफर्ण दिफर्ण दिफर्ण में जाती हूं और समने मुझे एंकरश मी किया इडिफर्ण फील्स मे इमान आप ओना सी खुल में आपको में ग्रेड एट में हुआ इमान और जिस तरह की इमान बाते करी है मुझे लग रहा है कि मैं किसी चोटी सी दादी अम्मा के साथ भाते करें यूँ जो कि इत्वे अच्छी इच्छी बाते करती है ला का शुकर भी अदा करती है और आम का पैगाम देना चाहती है, ऐसे राइटिंग भी करती है, यानि अपनी राइटिंग के जरीए बहुत सारे पैगाम आम करना चाहते हैं, अलागे इस एज के बच्छों को एट क्लास के बच्छों को सिवाई खेल कुछ भी फुरसत ही हो तो इनोंने सिंगिंग माशाळला उसमें अबने मेडल्स लियें, कुप लिये, उसके बाद ये अभी जो इन्टरनाशनल कॉम्पटिशन हुआ था उसमें ये मलेशिया गई वहाँ बहुत सारे गोल मेडल्स लीते पर ये अमेरिका गई येल उनिवरसिटी गई वहाँ फ्लैक बेर बनी पाकिस्तान का जंडा लेके अशर क्या मोमें था वैसे जब पाकिस्तान का जंडा लेह राया वह बहुत ज्यादा एक ऐसा मोमें था जो मैं कभी नहीं पूल सकती क्योंकि एदर अधर देखके एक हॉल था एक औरिटोरियम था 53 कंट्रीज के 2300 बच्चे और उनमें से फ्लैक बेर सिलेक्टोना अपनी का जंडा स्टेज पर लेके जाना और एक फ्लैक के अंडर हम सब युनाइट थे वो फ्लैक इल्म का था और इस तरह एजुकेशन को मैं अपनी कंट्री में बढ़ाना चाहूंगी लाकि इंशालला हमारी कंट्री भी टॉप प्या एक इंशालला वाँ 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 क्या बात अच्छा आपने मुझे अभी ऑफ-sk्रीन बताया था कि आपने प्यास का लाम पड़ा आपको प्यास बहाँ पसल है तो बड़ो बड़ों को समझ नहीं आती तो आपको कैसे आती है मैं हमेशा से उन पोईट्री से ट्राक्त होती और मैं भी कोशिश करती हूं कि मैं वही पोईट्री इस तरह की लिखू जिन में एक मीनिंग है तो मझे पैज अमिट फैस की पोईट्री के जो मीनिंग्स है थोड़ी थोड़ी देर लगती है समझने में लेकिन पर जब समझ आजाती है तो एक बहुत बड़ा इंपक्ट होता है सुसाइटी चले हम फिर आपको कहते हैं कि जड़ा पैस का कलाम आपने हमें सुना हूं जी मैं सुनाती हूं बोल पैज अमिट पैस का क्लाम बोल के लब आजाद है तेरे बोल जबाब तक तेरी है तेरा सुत्वा जिसम है तेरा बोल के चाब तक तेरी है बोल पोल के लब आजाद है तेरे देखके आहा गर की दुकाने तुन्धे शोले सुर्क है आहन खुलने लगे कुफनों के दाहाने हेला है एक संजीर का दामन बोल बोल ये थोड़ा वक्त बहुत है जिसमस बाकी मौत से पहले बोल के सच जिन्दा है अब तक बोल जो कुछ कहना है कहले बोल जो कुछ कहना है कहले वा क्या बात है जी आपके लिए तो ख्लैपिंग बहुत है इमान अच्वा ये अभी आपने अपने पैस का कलाम पड़ा सर्फ पड़ा ही अजानती भी है क्या कह रहे हैं फैज इसका मीनिंग मुझे बहुत जादा मुझे मेरे बहुत सादा इंपक्त रखता है क्योंकि वाट इस बोल बाउट बोल इस अल अबाउट के आप तो जो भी आपके दिल में हो आप तो कि कि जो भी सब इस कंट्री में पेदा होए जो इस दुनया में पेदा होए वो किसी वीजन के लिए पैदा होए और वो बंड़ी स्कैसक्ट्फ草ल है जो और इस रीज़न के थ्षू वो इस दुनिया को अपने अपनीबेगा इत्री के लिए कांट्री की बेट्री के लिए दुनिया की बेट्री के लिए छेइश कर सो कि किस तरह से जोруз आप सिर्फ पैज कराम पढ़ा बलकि उसका मतलब ही जानती है कि आला ताला ने कोई भी तीज नाकारा नहीं पैदा की बस हमने डिसकवर करना है कि हम इस दुनिया में क्यूं मौजूद है और जब आपको क्यूं का जवाब मिल जाए गए तो फिर जो है वो यकीनी दौर पर ना सि यह सब को अजीब सा लगेगा मगर बहुत कम टाइम देती है अपनी परहाई में ऐसाच जिसका लोग समझते हैं जिस्ट टू आर्स हमेशा से मगर इंटेलिजेंट बहुत है माशाला जब 9 उमर की 9 साल की थी तब इन्होंने किताब लिखी तो यह जब लिखी आठ साल में इनकी टीचर ने बलके मुझे कहा कि यह इतना अच्छा लिखती है आप इसको कहें के बुक लिखे तब मुझे हुआ मैंने मान को कहा के मान लिखना शुरू करो तो उसमें जब लिखा है और फिर जब यह पबलेश होई यह साइमा हमें बता रही है एनलीजा विच फेरी आ आठ से नौ साल की उमर थी इमान की जब इनों ने यह किताब लिखी है एक नौवल लिखा है इंगलिश में और हम इमान से ही जाना चाहेंगे किया बताया है इसमें किताब दो इस किताब में मैं मुझे रीडिंग भुट पसंदे ए रीडिंग इस माइ होबी तो मैं जो हर में जहीज वैसे यह चीज इन देखने हो कि हमेशा विलन को एंद में बुरा मिलता है और ही रो हमेंशा हाप्य अन रोते है लाकिन अगर आप यॉर वे मैं देखें तो मेरी बुक का मेन थीम है कि anyone can change if they try hard enough और which way fairy can return कर से बिल्कुल जी, बहुत ही खुबसूरत पैगाम है ये किताब आप देख सकते हैं जो इमान ने लिखी है और इस किताब में ये पैगाम देने की कोशिश की है कि बुराई हमेशा बुराई नहीं रहती बलके बुराई जो है वो एक वक्त आता है अगर वो बदलना चाहें तो वो अच्छाई में भी तब्दील हो जाती है यह आप देख सकते हैं जी एनलीजा बिच फेरी के नाम से आट से नौ साल की उमर थी इमान की जब इन्होंने ये किताब लिखी थी और बहुत है खुबसुरत आइडिया के बुराई हमेशा बुरा ही नहीं रहती बलके अगर मौका मिले वक्त दिया जाए तो उसे बदला जा सकता है साइमा एक बहुत बड़ी मौश्वे की हकीकत है जिस पर ये किताब लिख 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 करना है कि जो बुरा है कि अब बुराइब से रिपेंट करी है कि नहीं रुट वे उन्हां बड़ी की तरफ आने और मैं एक फेरी बनना चाहती हूं तो मैंने उस थीम मैंने नहीं कुछ नहीं उद इनका अपना अपना अच्छा इमान विच फिर फेरी बन गई एंपर नावल के एंपर यह दुनी मैं मितासती यह आप मुझे बताती है न देखने वाले जो है वो इंतजार करें पस एंड में यह होता है कि हमेशा जो जस्टिस होल अपना गौल एकम्पिशे कहने के लिए वोगंप्रिश हो जाता है जब कोशिष की जाती है जो कुछ मुम्किननाय बब्लिश्ट आयू कभी ऐसा हुआ है कि आप से रिचानी होती है बहुत जाता ही ह ंर बात जाती तो अब वैशान होगी होगा यह जर मुथा के कभी मैं डिस्टर्ब होती हूं किसी बात पर किसी चीज़ पर तो यह जितना मुझे समझाती है फिर तो फिर मुझे होता है कि मेरी बेटी माशाळला से बड़ी हो गई है हमने इमान से पूछना है कि बाबा ज्यादा सपोर्ट करते हैं या मामा नहीं है यावे सपोर्ट तो मुझे दोनों करते हैं डिफरेंट इफरेंट फिल्स में बाबा भी हमेशा बहुत सपोर्ट करते हैं लेकिन जब कुछ मनमाना होता है तो सिपारिश किस की चलती है मामा की या बाबा नहीं सिपारिश दोनों ही की चलती है हमेशा दोनों की चलती है दोनों का ला वो भुष्यार करने वाले, वाल अधु अधु प्यार को पर अचा इमान चोटे बड़े बहन भई है आपके? जी मरा ही ठोटा भाई है, Arsul Arsul है, अचोटे, वह क्या करते है आप सर्फार है? वह 3 जए पर चाल के और 4 जए जए तो वो भी बस उनसे ही में बहुत प्यार कि इतनी लडाई होती हैं तोड़ी तोड़ी स्कोबल्स होते हैं तो मैंने बलकि अभी अर्ष्ट को बताएखा के लेकिन आप तो मुझे लड़ाई वाला तो बिल्कुल बच्चा नहीं लगए हैं तो बड़ी आपा लग रही है जो स्क्तिक मुझे पहले को भाट पेमपर करकर अगाती है जी कभी कभी लडाई भी हो जाती है जिद हें इमान जिस पर झाल आप तो कुछ कितम्क तरी माहती है मैं वाक्षिमें एमान के उसमें अलहद आलहद आखिया हूँ अरसल पर दिफरंट हैं वह बहुत नौटी भी हैं और भी तो बहुत छोटे हैं मगर यह के इधरेंट की एवस वह बहुत डिफरेंटे हैं अब भी वो आगे जाके पता चलेगा इंटेलिजिन बहुत है माशाला मगर इस उमर में फिर वो हो जाएगा as a mother मगर इमान ने बहुत चीज़ें कर ली जब वो चार साली थी और यह भी बहुत बेबी of the house और इस तरह हैं चोटे हैं तो उमीदें चोटू से भी वहीं है कि है मगर यह बड़ा मुश्किल होता है अपने आपको समझाना के competition नहीं रखना और वो अलग है वो अलग है मगर यह कि यह God gifted यह Allah मया की तरफ से है अच्छा इमान आपकी तरफ आओंगी कभी कोई कोई मिनिस्टर कभी किसी नहीं आप से मिलने की कोशिश की है कि यह बच्छा बहुत लाइक है हम इसे मिले इसको एंकरेज करें ताकर यह मजीद पाकिस्तान का नाम रहाशन के हुआ कभी इस रहा हुआ था जब मैं ग्रेट 6 में थी अधी अग 11 तोना हमारे तोना उस वकना में तुरकिश प्रेजिडंट ने आना था लौहर को मेरा स्कूल मुझे चूज किया मैं जाकर चीफ मिनिस्ट्र नियु चीफ मिनिस्टर से मिलनू तो मैंने उनने ऐपनी प्रेजिट करीए उप हुआ जाह था पहे जाहन बहुत जांदा पर एंकर बहुत प्रेजिश प्रि अब भी नहीं मिली ना, हम लोग को यह पहली दफार, दो साल होगे हैं इनो ने भूक लिक है इस अब फर्स टाइम के यह टीवी पर आके इस तरह से आप लोगों ने बुलाया है मगर अधरवाइस वैसे इनों ने भूक अपनी दी है, सबको दी है मगर अभी कोई, यह बहुत बड़ी बात हुई कि लिटरीरी अवर्ड इने मिला था टूथाउजन सिक्स्टीन में तो वो इनको फेहमीदा र्याज जो है हमारी इतनी अभी उनकी हुई है तो वो इतनी बड़ी परस्नेलिटी थी उनके साथ इनका नाम नॉमिनेट हुआ फिर इनको अवर्ड बिला तो वो एक बहुत बड़ी बात थी बहुत बड़ी एचीवमेंट अगर वैसे बहुत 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 वोस आपदे ते एका मैं हाया आपर ये Mong planning आपदी जुझा है जुझा घाखा किसी दोर्फ मुझे दोर्फ में जाभा एका झाल में जा डाहांथ तो जब धीन में जाना किक आपर हो जाते हैं के मैं हमने तो में तो मैं खिला फिला एक जाती हो नना जहाती है कि जो इसे खाने बना दो आणी लग जाती है, सब कुछ बना देती है जब बच्चा इता लाइक होगा तो फिर सारे ही लाट प्यार भी आज़े साइमा कभी ऐसा होता है कि आज पास पाले जितने भी लोग हैं वो बहुत जादा इंस्पायर हो कि आप से टिप्स ली जाएं कि कैसे इतनी अच्छी मदर बनना है कि हमारे बच्छे वीवान जैसे हो जाएं नहीं बस यह कि इस पे लाम्या का एक खास करम रहा है लाम्या का इसान रहा है और मुझे लगता है कि अगर आप खुदी अपने फेथ की तरफ सबसे पहले हो ना तो फिर लाम्या खुद मदब करते हैं यह जो भी कुछ हो रहा है या आगे जारी है उसमें मतलब हम लोग की इतनी एफिट कुछ पी नहीं है कि अलाम्या ने हाथ पक्रावा है और फिर अलाम्या ही आगे रास्ता दिखा रहे हैं तो वो बस जिस तरह भी है मैं तो कुई.. इमान क्या बनना चाहती है बड़े होकर अभी तक मैंने डिसाइड निकिया जी अभी मैं अभी यह सथे निकलेंगी तो फिर तरुफ है उनका देहा जाहती क्या है अभी मैं चालन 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 रा मैं एक आपएंगे ने देफिनिक्टिग पर्स यहांगी इन जाएंगे लिए और गुखिन में आगी अगार के अगारी तकीड है प्रिटिए। तह अगे युख आगके मैं बस वे बीगी एसी फिल में चाहते हूं जिससे इन चालेंज हैं जो नहीं कंपिक नाम रोशन होगा, मी फैमिली याप रोशन होगा और हमारी कंप्री एक बहुत जादा रिनाउन कंप्री जाहनी जाहेगा एक मेसेज दीजिए तमाम देखने वालों को मेसेज में यह जाहूँगी कि हमेशा ल्ल्ठाला का हाथ पकरना चाहिए आपको आपको सबर होना चाहिए क्योंकि हम हम अपने फ्यूचर को बिनाएंगे और I'm sure सब बच्चों के दिल में कुछ अपनी कंट्री को चेंज करने का है अपने बिलीफ करें बहुत शुक्रिया इमान आपको और भुप सारी काम या भी प्रगें करें कि आया चेक बहुत चमकते से सितारे के साथ हमने आपकी मुलाकात कराई और मुझे भी बहुत मज़ा आया बहुत सारी बाते मैंने भी सीखी और युकिनन देखने वाले जो है उ बदलने की बात करती है अब ही जाएंगे ब्रेक पर वापिस आएंगे मजीद बाते होंगी